Hey guys, good evening and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. तो सबसे पहले कमेंट करके बताइए कैसे हो आप सभी लोग। I hope guys आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। यहाँ पर किया है मैंने hair wash, actually hair oiling की थी सुबह, तो ऐसे ही रहने दिया। उसके बाद फिर एडिटिंग वगैरह ये वो बहुत सारे काम रहते हैं यार, दिन भर उसी में चला जाता है। और फिर जाके अभी नहाने का टाइम मिल गया तो अभी नहाया, उसके बाद अभी हेयर केयर कर रही हूँ। जो भी होता है, आपको जो हेयर दिखते हैं ना अच्छे सिल्की शाइनी स्मूथ, तो वो ऐसे ही नहीं होता है, थोड़ी सी हेयर केयर करनी पड़ती है। तो वो क्या होता है, सिंपल सी हेयर केयर होती है। ऑयलिंग करो, उसके बाद अपने फेवरेट शैम्पू से हेयर वॉश करो, फिर कंडीशनर लगाओ और फिर सीरम लगाओ। यही स्टेप्स फॉलो करनी पड़ती है और बहुत ही अच्छे बाल हो जाते हैं इसकी वजह से। तो जैसे आप सारी चीज़ों के लिए टाइम निकालते हो ना, वैसे आप खुद के लिए भी टाइम निकाला करो और अच्छे से अपना skin care, hair care proper करते हो ना, तो आपकी स्किन भी अच्छी हो जाएगी और आपके हेयर भी अच्छे हो जाएंगे।
अभी मैंने नहा लिया है, हेयर वॉश किया है और बहुत लेट हो गया, अभी सात बज गया है एक्चुअली। तो आज इसी वजह से लेट हो गया है क्योंकि दिन भर एडिटिंग चली और फिर अपलोडिंग, उसके बाद सब कुछ ये वो। तो अभी मैं जा रही हूँ कपड़े डालने बाहर, बहुत रात हो गई है बट मतलब अंधेरा हो गया है, बट कपड़े डालने पड़ेंगे बाहर। और आज बारिश हो रही थी ना, तो इसी वजह से कपड़े वॉश नहीं किए थे, तो अभी कपड़े वॉश किए हैं और अभी मैंने नहा भी लिया तो उसके भी कपड़े थे, तो वो वॉश करके डाल देती हूँ। और उसके बाद मुझे खाना बनाना है। तो dinner में आज क्या बनने वाला है?
दाल फ्राई।
मिक्स दाल।
हाँ मिक्स दाल।
हाँ वही, तो मिक्स दाल बनने वाली है, तो वो भी बॉईल करने के लिए रख दी है। हाँ
मुझे बहुत भूख लगी थी इसलिए थोड़ी देर रुका और अभी तो मेरे पेट में वो चूहे
चूहे दौड़ रहे हैं।
चूहे दौड़ रहे हैं, मुझे पता है अद्विक। मैं ये डाल देती हूँ कपड़े और फिर आपके लिए खाना बनाती हूँ, ठीक है? ठीक है ना?
हाँ।
तो चलो फिर अभी कपड़े डाल देते हैं। ये अरे
जो मेरा कपड़ों का स्टैंड है ना गाइज, वो भी फुल हो गया है। और अभी ये यहाँ पर डोरी बांध के दी है, पीछे तो मैं डाल नहीं सकती क्योंकि पीछे ओपन है और बारिश अगर आती है ना तो पीछे वो आ, कपड़े भीग जाएंगे, क्योंकि कल के कपड़े वैसे ही भीग गए थे, मतलब पूरी मेहनत बर्बाद हो जाती है। तो इसी वजह से यहाँ पर डोरी बांध के दी थी। यहाँ पर शेड है ना, आपको तो पता ही होगा, इसी वजह से मैंने यहाँ पर डाल दिया।
गाइज आपके घर में कोई शादी है या कोई फंक्शन है और आप चाहते हो कि उस फंक्शन में या उस शादी में आपके ही ऊपर नज़र टिकी रहे, आप ही उस शादी में या फंक्शन में बहुत ज़्यादा अच्छे दिखो और जो भी कपड़े आप पहनना चाहते हो वो कपड़े आपके ऊपर फिट आए, तो गाइज मैं आपके साथ एक प्रोडक्ट शेयर करने वाली हूँ। वो प्रोडक्ट है ये Sunova का बायोस्लिम। इस प्रोडक्ट की वजह से आपका जो भी टारगेट है वो पूरा होगा। अगर आप वेट लॉस करना चाहते हो तो ये प्रोडक्ट आपके लिए बेस्ट प्रोडक्ट है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपके घर में कोई फंक्शन है या कोई शादी है और आपको जल्दी से वेट लॉस करना है, जैसे कि चार पाँच हफ्ते आपके पास है और आपको तुरंत वेट लॉस करना है आठ से दस के जी तक, तो ये टैबलेट आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, Sunova की बायोस्लिम।
इसे कैसे लेना है, क्या करना है, वो आपको मैं बाद में बताऊंगी, बट इसके फायदे आपको सबसे पहले बता दूं। अगर आप इसे लेते हो तो आपका मेटाबॉलिज्म बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, मेटाबॉलिक रेट आपका बढ़ा देगा ये, और इसकी वजह से आपका फास्ट वेट लॉस होगा। और गाइज इसे लेने से आपका फास्ट वेट लॉस तो होता ही है, बट आप सोचोगे कि इसको लेना छोड़ देने के बाद हमारा वेट जो है वो दोबारा से वापस आ जाएगा, तो नहीं गाइज, ऐसा नहीं है। आप अगर उसे मेंटेन करते हो अच्छे से तो आपका वेट दोबारा से वापस नहीं आएगा। इस रिसर्च में ये पाया गया है कि इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव इंग्रेडिएंट्स है, इसी वजह से आपका वेट लॉस जल्दी से होता है और आपका जो वेट लॉस हुआ है वो जल्दी से वापस नहीं आता है। अब मैं ये नहीं बोलूँगी कि आपका वेट वापस नहीं आएगा, अगर आप जंक भी खाओगे तो, तो आपको वो मेंटेन करना पड़ेगा। अच्छे से मेंटेन करोगे ना तो दोबारा से इससे जो वेट लॉस हुआ है वो वापस नहीं आएगा गाइज। और इस टैबलेट में जो इंग्रेडिएंट्स ऐड है ना गाइस, वो नेचुरल और आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स है, इसकी वजह से आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है। और इसका जो पहला इंग्रेडिएंट है ना गाइस, वो है गार्सिनिया कंबोजिया। गार्सिनिया कंबोजिया ये विटामिन सी से भरपूर होता है और इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। और ये क्या करता है, आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है। आपकी बॉडी जैसे ही डिटॉक्स होती है ऑटोमेटिक वेट लॉस होने लगता है आपका। ये फैट को बर्न करता है और जो फैट आप ले रहे हो उसे एनर्जी में कन्वर्ट भी करता है। दूसरा इंग्रेडिएंट है इसमें green coffee beans. Green coffee beans से आपका जो मेटाबॉलिक रेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और ग्रीन कॉफी बीन्स से आपका वेट लॉस भी जल्दी होता है। जो भी लोग वेट लॉस कर रहे हैं वो लोग सोचते हैं कि ग्रीन टी बहुत ज्यादा अच्छी है, बट ग्रीन टी से ग्रीन कॉफी जो है वो 20 गुना अच्छी है गाइस। अब ग्रीन कॉफी बीन्स आपकी क्रेविंग को भी कंट्रोल करता है। बहुत से लोगों को स्वीट्स खाने की क्रेविंग होती है, बहुत से लोगों को जंक फूड खाने की क्रेविंग होती है, तो उस क्रेविंग को ये रोकता है गाइस। थर्ड जो इसका इंग्रेडिएंट है ना गाइस, वो है पिपर निग्रम। पिपर निग्रम ये एक कंपाउंड है जो काली मिर्च में पाया जाता है। ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है और जो ऑक्सीजनेटिव ब्लड ये आपके हर एक ऑर्गन्स को पहुंचता है। इसकी वजह से आपके हर एक ऑर्गन बहुत ज्यादा अच्छे से काम करते हैं और ये आपके टॉक्सिन्स को फ्लश आउट कर देता है, टॉक्सिन को बाहर निकालता है। इसकी वजह से आपका वेट लॉस इजीली हो जाता है और आपकी स्किन भी ग्लो करने लगती है और इसकी वजह से आपके बाल भी अच्छे हो जाते हैं। अगर आप बाल झड़ने के प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो, मतलब मोटापे की वजह से, तो ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी ही पड़ते हैं। जैसे कि आपकी स्किन भी डल हो जाती है, आप जंक फूड इतना खाते हो इसकी वजह से आपकी स्किन डल हो जाती है, आपके हेयर डल हो जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम भी आपके ये सॉल्व करेगा। तो कितना अच्छा है ना। आप इस एक बॉटल में 60 कैप्सूल्स मिल जाती है गाइस और इसे आपको दो टाइम लेना है, वो भी खाली पेट। तो सुबह आपको एक बार लेना है और आपको शाम को एक बार लेना है। सुबह एक बार खाली पेट लेना है, जब आप कुछ नहीं खाए होते हो उस टाइम आपको खाली पेट लेना है और उसके बाद आपको, अ, शाम को खाली पेट लेना है 4 या 5 बजे के करीब, जब आपका पेट खाली हो जाता है उस टाइम।
जितना आप सह पाओ उतना गर्म पानी लेना है और उसके साथ आपको इस टैबलेट को लेना है। उससे आपको थोड़ा फास्ट रिजल्ट मिलेगा। इसको लेने के बाद आप जो भी खाओगे वो आधे या एक घंटे के बाद खाना, ताकि इसका असर अच्छे से हो जाए। तो गाइज ओवरऑल ये आपके वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है और आपका जो टारगेट है इससे कंप्लीट होगा, इससे अचीव होगा। तो गाइज इसे अगर लेना चाहते हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिया है और ये जो टैबलेट है वो अवेलेबल है Amazon पे, Flipkart पे और Sunova की अपनी वेबसाइट पे। तो लिंक तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे ही दिया है आपके लिए। लिंक पे क्लिक करके आप इसे परचेस कर सकते हो और आपका जो टारगेट है वो आप अचीव कर सकते हो।
चलिए, मैं नहाने गई थी तो ये बॉईल करने डाल दिया था। मतलब ये मिक्स दाल है, थोड़ी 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 सारी दाल मिला के ये मिक्स दाल बॉईल करने के लिए डाल दी थी, जैसे कि चना दाल, अरहर की दाल, मूंग दाल, उड़द दाल, ऐसे सारी दालें थोड़ी थोड़ी मिक्स कर दी थी। और उसके बाद यहाँ पर टोमेटो और प्याज काट के रखा है और ये है अपना लहसुन अदरक का पेस्ट। तो चलिए बनाती हूँ अभी दाल फ्राई, मतलब वही कोई दाल मखनी बोलता है, मिक्स दाल बोलता है, कुछ भी जो आपके मन में आए वो बोल सकते हो। चलिए बना लेती हूँ अब।
तो यहाँ पर गैस पे चढ़ा दी है मैंने कढ़ाई और उसमें ऑयल डालूंगी और ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैं उसमें ऐड करूँगी जीरा, राई और फिर तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता दिख नहीं रहा था तो इसी वजह से हाँ इधर रख दिया था मैंने। कभी ये बनाते हैं ना तो कभी इधर कभी उधर रख देते हैं और जब मुझे चाहिए होता है तब मुझे नहीं मिलता है तो इधर उधर ढूंढना पड़ता है। मैं क्या करती हूँ, इधर वाले कैबिनेट में रखती हूँ, ऊपर वाले जो कैबिनेट है उसमें ही रखती हूँ सारी चीज़ें और ये इधर उधर रख देते हैं। तो यहाँ पर तेज़ पत्ता डाल दिया मैंने, लाल मिर्च डाल दी और उसके बाद जीरा राई डाल दी और इसे अच्छे से चला लिया। और चला लेने के बाद मैंने प्याज ऐड कर दिया उसमें। प्याज को अच्छे से चलाना है, मतलब थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक आपको चलाते जाना है प्याज को। जब तक प्याज हो नहीं जाता तब तक मैं दूसरे काम करूँगी, क्यों यहाँ पर ही खड़ी रहूँ। तो ऐसे ही मैं थोड़ी सी जल्दबाजी में जल्दी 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 सब कुछ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ जीरा राइस। तो जीरा राइस के मैंने तीन कटोरी, छोटे छोटे तीन कटोरी चावल लिए हैं, क्योंकि सिर्फ चावल पर हम लोग डिपेंड नहीं रहते हैं ना, हमें रोटी भी चाहिए होती है। तो इसी वजह से छोटे छोटे तीन कटोरी चावल लिए हैं और उसे अच्छे से दो तीन पानी से वॉश कर लूँगी और फिर उसमें जीरा और थोड़ा सा घी ऐड करूँगी, थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी और अच्छे से बॉईल होने के लिए रख दूँगी। और रोबो कुक की वजह से तो टेंशन ही ख़त्म हो गया है। रोबो कुक में लगा देती हूँ और इधर अपना काम करती रहती हूँ। तो रोबो कुक में बनते भी रहता है और इधर अपना सब्जी भी बनती रहती है, तो इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो अभी मैं देखो क्या कर रही हूँ, जीरा डाल दिया है, नमक डाल दिया है और थोड़ा सा उसमें घी डाल दूँगी। तो उससे क्या होता है कि चावल खिले खिले से बनते हैं। तो एक चम्मच घी डाल दीजिए, ऑयल भी डाल सकते हो आप, बट मैंने घी डाला। उसके घी की वजह से इसकी टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यहाँ पर रोबो कुक मैंने स्टार्ट कर दिया है और यहाँ पर मेरा जो प्याज है वो भी गोल्डन ब्राउन हो गया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ये एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और बस इसे भी अच्छे से भून लेना है। ये अच्छे से भून जाए तब जाके इसमें सारे मसाले ऐड करूँगी, क्योंकि इसकी कच्ची स्मेल चली जाएंगी और अच्छे से भून जाएगा तब जाके टेस्ट बढ़ेगा। और ये जो मिक्स दाल है ना, मेरे हस्बैंड को इतनी ज़्यादा पसंद है। कोई भी चीज़ अगर मुझे समझ में नहीं आती है ना कि ये सब्ज़ी किस चीज़ की बनाऊँ,
कभी कन्फ्यूज़न हो जाता है तो वो यही बोलते हैं कि आप मिक्स दाल बनाओ, बहुत ही चाव से खाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे स्पाइसेस ऐड कर दिए, जैसे जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर और गरम मसाला, ये सारी चीज़ें ऐड कर दी है। इसे भी अच्छे से चला लिया है। उसके बाद मैंने टोमेटो ऐड कर दिया है और थोड़ा सा टोमेटो गलने के लिए नमक भी ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छे से चला लूँगी। और देखो कास्ट आयरन की कढ़ाई में इतनी जल्दी खाना बन जाता है और बहुत देर तक गर्म रहता है। और मुझे तो इसकी टेस्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है, इतनी ज़्यादा बढ़िया वाली ये दाल मखनी बनी थी ना, क्या बोलते हैं, मिक्स दाल, दाल मखनी जो भी है, तो बहुत ही टेस्टी बनी थी। देखो ढाबे वाबे पे नहीं मिलती है, उस टाइप से ही बनी थी और इतनी ज़्यादा तारीफ़ की इन्होंने, बहुत ही ज़्यादा पसंद आई इनको ये। और बच्चे भी बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे कि मम्मा आज की तो डिफरेंट लग रही है, क्योंकि अभी कुछ दिनों से ये यूज़ कर रही हूँ ना कढ़ाई, तो इसकी वजह से टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़ रहा है ना कि बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आई। इससे पहले भी मैंने बहुत बार बनाई है, बट कल की जो तारीफ़ हुई ना मेरी, आपको क्या ही बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा बच्चों को भी पसंद आई, इनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आई। इसमें चाहो तो मलाई भी ऊपर से ऐड कर सकते हो, मैंने नहीं की थी मलाई ऐड। और यहाँ पर मेरा जो जीरा राइस है वो भी रेडी है, तो बस अभी उसके लिए धनिया काट लूँगी, क्योंकि जीरा राइस में भी ऐड करना है और ये अपनी जो दाल है उसमें भी ऐड करना है। और बस ऊपर से धनिया पत्ता डाल दूँगी। और आपको तो मैंने बताया ही था कि ये बहुत ज़्यादा धनिया पत्ता लवर है, मतलब इनको सारी चीज़ों में भर भर के धनिया चाहिए। अभी जो धनिया पत्ता मैंने काटा ना वो सारा दाल में डाल दिया और उसके बाद मैं भूल ही गई कि मुझे जीरा राइस में भी धनिया पत्ता डालना है। और वहाँ पर लेके जाने के बाद इन्होंने याद दिलाया। बट यहाँ पर देखो हमारी जो मिक्स दाल है वो रेडी है और इसके ऊपर से अगर थोड़ी सी मलाई होती ना और भी ज़्यादा टेस्टी लगती, बट मलाई मतलब जैसे जमा हो गई थी ना मलाई, उस मलाई का मैंने घी बना लिया था और अभी मलाई नहीं थी इसी वजह से मैंने डाली नहीं। अगर आप मलाई डालते हो ना तो थोड़ा सा तीखा बनाना, तेज़ बनाना, ताकि मलाई डालने के बाद वो फीका ना बने। मलाई क्या करती है, तीखापन थोड़ा सा कम कर देती है। तो एक हैक है ये एक्चुअली, अगर आपकी सब्ज़ी थोड़ी सी तीखी बनी हो ना तो उसमें मलाई डाल देना, उससे वो अपने आप नॉर्मल हो जाएगी। बस यहाँ पर cleaning कर रही हूँ, सब्ज़ी मैंने निकाल ली है। और आपको तो मैंने बताया ही था कि कास्ट आयरन की चीज़ों की कैसे केयर करनी पड़ती है, तो वही मैं अभी करूँगी, क्योंकि उसे नॉर्मल कढ़ाई जैसा पानी में नहीं रख सकते, नहीं तो वो जंग खा जाएगी। तो यहाँ पर मैंने cleaning कर ली है, गैस भी क्लीन कर लिया है और कपड़ा वॉश करके अच्छे से रख दूँगी। और जो कढ़ाई है उसे भी वॉश करके उसे ऑयल लगा के और फिर उसका ऑयल, एक्सेस ऑयल टिश्यू से पोंछ के और फिर उसे ट्रॉली में रखूँगी। तो ये केयर करनी पड़ती है। तो और यहाँ पर ना हम लोग बैठ जाते हैं खाना खाने के लिए। आप लोगों को तो मैंने बताया हुआ है ये, और हम लोग जब खाना खाते हैं एक साथ तो हम लोग यहाँ पर ही बैठ जाते हैं हॉल में खाना खाने के लिए, क्योंकि यहाँ पर अच्छे से जगह भी है और एंटरटेनमेंट भी हो जाता है। जैसे टीवी चला दो या कोई फेवरेट सॉन्ग चला दो या कोई मूवी चला दो और अच्छे से खाना खाते बैठ जाओ और एक दूसरे के साथ बातें भी होती है, आराम से खाना भी खाना होता है और बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर। तो इसी वजह से हम लोग हॉल में बैठ जाते हैं। रात का खाना तो मोस्टली हमारा हॉल में ही होता है और अच्छे से आराम से हो जाता है खाना।
क्योंकि कोई गेस्ट आते हैं ना तो वो भी यहाँ पर बैठ जाते हैं। डाइनिंग टेबल हमारा छोटा है ना तो इसी वजह से डाइनिंग पे अगर हम दोनों ही रहे तो हम लोग डाइनिंग पे वहाँ पर बैठ जाते हैं और जल्दी जल्दी खाना हो तो हम लोग डाइनिंग पे बैठ जाते हैं और आराम से मज़े लेके एक दूसरे के साथ बातें करते खाना हो तो हम लोग यहाँ पर बैठ जाते हैं। और बस यहाँ पर हम लोगों का खाना चल रहा है। एक्चुअली सब्जी दोबारा से बता रही हूँ, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी। बोलते हैं ना हस्बैंड के dil ka rasta unke pet se होके गुजरता है, तो वैसे ही है। सब्जी की इतनी ज़्यादा तारीफ़ कर रहे थे, बार बार वही बोल रहे थे। चावल के साथ खाए तो भी वही बोल रहे थे, रोटी के साथ खाई तो भी वही बोल रहे थे। अद्विक भी बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रहा था। सिर्फ माही है कि माही को कैसे भी बनाओ उसको सेम ही लगता है, माही को टेस्ट समझ में नहीं आती है। बट अद्विक, अद्विक का तो पूछो ही मत, अद्विक को बड़ों जैसा समझ में आता है, टेस्ट तो इतनी समझ में आती है उसे, सारी चीज़ों में वो एक नंबर है। खाने पीने के मामले में तो बहुत ज़्यादा समझ में आता है उसे।
चलिए गाइज, इसके साथ ही इस व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए व्लॉग में आपसे। आई होप आपको ये छोटा सा व्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। और आप चाहो तो मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक और इंस्टा का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लेना। तो चलो फिर bye bye, take care and love you all, bye guys, ध्यान रखना अपना।